गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आदर्श आपके लिए लाया हूँ जीके के टॉप टेन क्वेश्चन। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, मधुमक्खी पालन के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं आप। तो आपका ऑप्शन ए सही होगा, एपी कल्चर। मधुमक्खी के पालन के अध्ययन को एपी कल्चर कहा जाता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन उत्तर प्रदेश जेल वार्डर की परीक्षा में कई बार पूछे जा चुके हैं। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, सेरीकल्चर संबंधित है। आपकी स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो आपका ऑप्शन बी सही होगा, रेशम कीट पालन का अध्ययन को सेरीकल्चर कहा जाता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जेल वार्डर की परीक्षा में कई बार पूछे जा चुके हैं। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, इनमें से पीसी कल्चर संबंधित है। आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो आपका ऑप्शन सी सही होगा, मत्स्य पालन के अध्ययन को पीसी कल्चर कहा जाता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जेल वार्डर की परीक्षा में पूछा जा चुका है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा है, फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो आपका ऑप्शन डी सही होगा, एंथोलॉजी। फूलों के अध्ययन को एंथोलॉजी कहा जाता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन उत्तर प्रदेश लेखपाल और दिल्ली पुलिस के परीक्षा में पूछा जा चुका है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँचवा है, पोमोलॉजी संबंधित है। आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो आपका ऑप्शन ए सही होगा, फलों के अध्ययन को पोमोलॉजी कहा जाता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन लेखपाल की परीक्षा में दो बार पूछे जा चुके हैं। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवां है, इनमें से किसे कीटों का अध्ययन कहा जाता है? आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो आपका ऑप्शन बी सही है, एंटोमोलॉजी को कीटों का अध्ययन कहा जाता है। फ्रेंड्स ये question group D, railway group D की परीक्षा में पूछा जा चुका है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां है, सोरोलॉजी संबंधित है। आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो आपका ऑप्शन सी सही होगा, छिपकलियों के अध्ययन को सोरोलॉजी कहा जाता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन रेलवे की परीक्षा में दो बार पूछे जा चुके हैं। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां है, सर्पों के अध्ययन को क्या कहते हैं? आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो आपका ऑप्शन डी सही होगा, ऑफियोलॉजी। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन रेलवे की परीक्षा में पूछा जा चुका है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौवां है, फाइकोलॉजी संबंधित है। आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए।
तो आपका ऑप्शन ए सही होगा, शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन रेलवे की परीक्षा में पूछा जा चुका है। चलिए फिर नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां है, कवकों के अध्ययन को क्या कहते हैं? आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया है फ्रेंड्स, जो भी आपका करेक्ट आंसर हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो आपका ऑप्शन बी सही होगा, माइकोलॉजी। कवकों के अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है। फ्रेंड्स, आपका आज का क्वेश्चन है, ओरिनोलॉजी किससे संबंधित है या इसमें किसका अध्ययन किया जाता है? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। जिसने भी सबसे पहले बताएगा जो उसका कल वाली वीडियो में उसका नाम हम लेंगे। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन रेलवे की परीक्षा में पूछा जा चुका है। आशा करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगा। तो फ्रेंड्स, कल फिर मिलते हैं दस नए क्वेश्चन के साथ। तब तक लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब। धन्यवाद।